एक बार व्रंदावन की पवित्र भूमी पर एक साधारन सी दिखने वाली महिला ने अपनी असाधारन भक्ती से एक अद्भुत चमतकार का निर्मान किया। ये कहानी है उस महिला की जिसका हरदय भगवान के प्रेम से इतना भरा हुआ था कि उसने अंजाने में ही लड्डू गोपाल को अपने घर की चौकर तक खीच लाया। आईए जानते हैं कि कैसे उस महिला की अटूट आस्थाने उसे और उसके आरांधि लड्डू गोपाल को एक अनुखे बंधन में बाधा। एक महिला थी जो लड्डू गोपाल की बहुत बड़ी भक्त थी। वह रोज सुबह उठकर कानहा जी को नहला थी। उनके कपड़े बदलती और जंदन का तिलक लगा थी। वह उन्हें फल मिस्री या लड्डू जो भी उसके पास होता उससे भोग लगा थी। लल्ला को भ समेशा कानहा का नाम रहता। एक पल भी ऐसा नहीं होता जब वह अपने कानहा को याद नहीं करती। एक दिन सुबह से उस महिला पर बहुत जोर की हिचकी आ रही थी। और वह रुख नहीं रही थी। जिससे वह परेशान हो गई थी। तभी उसकी बेटी उससे मिलने आई और उसके आते ही हिचकी बंध हो गई। जब कोई किसी को दिल से याद करता है तो कभी कभी उसे हिचकी आ जाती है। गई। उसने मन में ठान लिया कि अब वह कभी लड्डू गोपाल को याद नहीं करेगी। इससे भगवान भी परेशान हो गए। कई दिन बीत गए। पर वह अब लड्डू गोपाल को मन से याद नहीं करती थी। इसके बाद वह हमेशा दुखी और बीमार रहने लगी। एक दिन उसके सपने में बांके बिहारी जी आये। जी उसके सामने खड़े हैं। उन्हें देखकर वह तुरंत उनके चरणों में गिर पड़ती है और रोते हुए कहती है। मेरे प्रभू, आप मेरे जैसी गरीब के घर आये, ये मेरा सौभाग्य है। लेकिन मेरे दिल को ये सोच कर बहुत दुख होता है, कि मेरी वजह से आपको यहां तक आने में कष्ट उठाना पड़ा। मेरी भक्ती और प्रेम में कभी ऐसी गलती नहीं होगी, मैं बचन देती हूँ, अब मैं कभी ऐसी भूल नहीं करूंगी। इसके बाद वह फिर से रोजाना भग्वान की सेवा पूजा करने लगी, जैसे वह पहले करती थी। इस प्रकार उस भग्ती मही महिला की निष्ठा और प्रेम ने भग्वान को उसके द्वार पर खींच लाया। उसकी अटूट आस्था और प्रेम ने यह सिद्ध कर दिया कि सच्ची भग्ती और प्रेम की शक्ती अपार होती है। बलकि यह भी दर्शाया कि भक्ति का मार्ग हमें आध्यात्मिक आनंद और शांति की और ले जाता है।